कहते हैं मुक्ति से बड़ी कोई इच्छा नहीं होती, और बनारस जहां हर किसी को मोक्ष मिलता है, ये शहर बाबा भोलेनाथ का शहर है। यहाँ पर महाशमशान में भगवान शिव तारक मंत्र देकर मुक्ति प्रदान करते हैं। पर वाराणसी के इस मणिकर्णिका तीर्थ पर अभी भी बहुत सारी समस्याएं हैं जहां से लोगों को दो चार होना पड़ता है। सौदा करने के लिए घंटों इंतजार करना पड़ता है। बाढ़ के समय सौदा करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ऐसे में अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक ऐसी योजना को लेकर आ रहे हैं जिसके जरिए मोक्ष पाना बहुत आसान हो जाएगा। दरअसल वाराणसी के इस मणिकर्णिका घाट को विकसित किया जा रहा है। यहाँ पर प्राचीनता के समावेश के साथ अत्याधुनिक सुविधाओं का अंबार होगा। खास तौर पर वाराणसी के इस महाशमशान में इस तरीके के रैंप लगाए जाएंगे जब बाढ़ के समय भी आसानी से सौदा हो सके। और उस समय जब बाढ़ आती है तब यहाँ पर ऐसे प्लेटफॉर्म्स होंगे, ऐसे हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म लगाए जाएंगे कि जहाँ पर ऊपर सौदा के साथ साथ शव को जो गंगा जल में स्नान कराने की अंतिम क्रिया होती है हिंदू धर्म के अनुसार, उसके लिए भी भगवान शिव की जटाओं से गंगा निकलेगा, इस तरह की, की प्लानिंग की गई है। और इसका शुभारंभ जल्दी होगा। सबसे पहले इसका शिलान्यास हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसका शिलान्यास कर रहे हैं। 18 करोड़ की लागत से मणिकर्णिका फेज टू का शुभारंभ होने जा रहा है।
मेरा नाम श्यामलाल सिंह है और मैं प्लानर इंडिया का चेयरमैन और सीईओ हूँ।
सर, का वाराणसी जो कि मोक्ष का स्थान है और मणिकर्णिका तीर्थ को आप लोगों ने रिनोवेट करने का जिम्मा उठाया है, तो किस तरीके से काम होना है और क्या सुविधाएं मिलेंगी इससे आम पब्लिक को?
देखिए, पूरा वाराणसी नहीं पूरे दुनिया के लोग मणिकर्णिका तीर्थ के बारे में जानते हैं कि न केवल ये पंच, पंच तीर्थ का हिस्सा है, बल्कि जो महाश्मशान कहा जाता है काशी को, वो यही है, मणिकर्णिका तीर्थ ही है। हरिश्चंद्र के साथ पूरे विश्व में श्मशान, महाश्मशान के रूप में और मोक्ष तीर्थ के रूप में जो काशी की मान्यता है वो मणिकर्णिका तीर्थ के कारण है। जब प्रधानमंत्री जी 2014 में माननीय मोदी जी प्रधानमंत्री बने और सांसद बने बनारस के, तो उस समय उसके एक दो साल के अंदर ही उनके मन में तीव्र इच्छा उठी उठी कि मणिकर्णिका को का जीर्णोद्धार होना चाहिए और मणिकर्णिका उसको और विकसित किया जाना चाहिए। ये विश्वनाथ मंदिर से पहले ही है और उन्होंने इसके लिए सीएसआर से प्रबंध किया, लेकिन उस समय गंगा में 200 मीटर का बाधा, हाई कोर्ट की बाधा थी, स्टेट गवर्नमेंट भी कोऑपरेट नहीं कर रही थी और तमाम तरह की असुविधाएं भी वहाँ पर थीं। काम शुरू करने में सरकार, उत्तर प्रदेश में सरकार भी जो है भाजपा की नहीं थी, तो प्रधानमंत्री ने सीएसआर के तहत इसको काम को करने का संकल्प लिया और प्लानर इंडिया को ये काम सौंपा गया। और इसका उस समय सीएसआर में रूपा फाउंडेशन को कहा गया, लेकिन उस समय सीएसआर की भी पॉलिसी नहीं थी। तो सीएसआर की पॉलिसी में घाट लेने को गोद देना, सीएसआर पॉलिसी में अलाट करना एजेंसी, और उसके बाद हाई कोर्ट का परमिशन लेना और उसके बाद वो कमेटी बन के डीपीआर बनाना, ये सब सारी जिम्मेदारी उन्होंने दिया था, जिसको प्लानर इंडिया ने प्रथम फेज में पूरा किया, जिसके तहत जो है वो मुख्य द्वार जो है मणिकर्णिका मोक्ष का मुख्य द्वार, गली की सुंदरता और हाई फ्लड लेवल पर सबसे बड़ी समस्या क्या है कि ये पूर्वांचल के ही नहीं, ये विश्व प्रसिद्ध मोक्ष स्थल के रूप में माने जाते हैं। केवल क्रिमेशन नहीं है ये, ये तीर्थ, मोक्ष के तीर्थ हैं ये। तो ये ये हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा फोटोग्राफ्ट अगर कोई एक जगह है जिसकी फोटोग्राफी होती है, तो वो जो देसी विदेशी पर्यटक यहाँ आते हैं तो उसमें मणिकर्णिका सर्वप्रथम उसका नाम आता है। तो ये तीर्थाटन की भी जगह है, पर्यटन भी, पर्यटक भी इसको देखने आते हैं, गंगा में जो भी आते हैं। तो इसको प्रधानमंत्री ने आइकॉनिक डेस्टिनेशन के रूप में दस आइकॉनिक डेस्टिनेशन पूरे देश में चुने गए और मणिकर्णिका को आइकॉनिक डेस्टिनेशन के रूप में चुना गया। तो इसमें बृहद था परिकल्पना थी जिसको दो फेज में करना था। प्रथम फेज, प्रथम चरण में जो था वो हाई फ्लड लेवल पर, जो कि बाढ़ के समय में आप जानते हैं कि 200 से 250 बॉडी पर डे आती हैं, अब तो 300 बॉडी हो गई हैं। और यूपी बिहार पर और करीब 10 करोड़ की जो आबादी है, कैचमेंट एरिया है, वो मणिकर्णिका और आपके हरिश्चंद्र की तरफ आती हैं, जिसमें 250 बॉडी केवल मणिकर्णिका में पर डे रहती हैं, तो आती हैं। उनके साथ जो है हजारों जो है वो शवयात्री साथ में आते हैं। तो उनके लिए सुविधाएं विकसित करने के लिए, उनके लिए धर्मशाला को ठीक करना, उनके लिए सामान का रख रखाव करने के लिए जाड़ा गर्मी बरसात में उनको सुरक्षा मिल सके, शव को सम्मान के साथ जो है स्नान कराया जा सके और उनका दहन हो सके, और इसके साथ साथ ज़रूरत पड़ने पर उसको प्रिजर्व किया जा सके, उनके साथ जो आते हैं शवयात्री उनको सुविधाएं मिले, वीआईपी आते हैं उनको सुविधाएं मिले। तो प्रथम फेज में एचएफएल पर हाई फ्लड लेवल पर निर्माण हुआ और धर्मशाला ठीक हुई और तमाम और सुविधाएं हुई।
इस बार जो
इस बार जो द्वितीय चरण के काम में जो है ये इस बार होने वाला है। इस बार ये है कि एक तो विश्वनाथ मंदिर, भव्य विश्वनाथ मंदिर का निर्माण आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने करा दिया है, तो उसके सापेक्ष में तीर्थयात्रियों की और मोक्ष की कामना करने वालों की और शवयात्रियों की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। वो उसको ध्यान में रखते हुए वहाँ पर तीनों मौसम में, चाहे भयंकर गर्मी हो, बरसात हो या बाढ़ का समय हो, यहाँ तीर्थयात्रियों के लिए सुविधाओं का अभी भी बहुत अभाव है। तो इसलिए उनको सुविधाएं देना, उनको बैठने की जगह, खड़े होकर के देख सकें, शव यात्रियों के लिए जो कर्मकांड होते हैं वो कर्मकांड शवदाह के पहले, शवदाह के बाद में वो कर्मकांड हो सके, स्नान कराने के लिए नीचे भी जा सकें, उसके लिए रैंप इत्यादि हो, और अगर बाढ़ का समय है तो ऊपर ही शिव शिवलिंग की, शिव की जटाओं से, शिव की जटाओं से जल निकल करके ऊपर उनका भी वो पर व्यवस्था हो सके कि शव को स्नान कराया जा सके, जो शुरू में ही किया जाता है, वो व्यवस्था है। इसके अलावा वीआईपी आने की व्यवस्था है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि यह मणिकर्णिका तीर्थ जो है वो ट्रेडिशनल तरीके से, जो हमारा पारंपरिक जो शास्त्रीय तरीका है और अंतिम संस्कार का सनातन में, वो लकड़ी पर, चाहे वो लकड़ी हमारी नॉर्मल लकड़ी हो, चाहे वो हमारी जो है वो चंदन की लकड़ी हो, चाहे उपले हो, मतलब पारंपरिक तरीके से शास्त्रीय विधि से होना होता है। लेकिन इसमें तीन चीज़ों का ध्यान रखना है। पारंपरिक विधि से होने में, जब पिछली बार एनजीटी में ये मीटिंग हुई थी तो हम लोगों ने ये प्रूफ किया था कि पारंपरिक तरीके से जो शव जो शवदाह होता है, अंतिम संस्कार होता है जो हिंदुओं को जला करके, वो उसमें कार्बन फुटप्रिंट बिजली से कम आता है। लेकिन सवाल केवल इतना है कि उसकी व्यवस्था ठीक से हो, सही स्ट्रक्चर पर रखा जाए, सही ढंग का स्ट्रक्चर रहे, धुआं कम निकले, राख निकले वो गंगा में न जाए और जल जो है वो प्रदूषित ना हो। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए वहाँ पर इस तरह की व्यवस्था की जा रही है कि ये पॉल्यूशन बिल्कुल ना हो। और इसके लिए पर डे जब आप समझ सकते हैं कि अगर 200 केजी भी अगर पर डे एक बॉडी पर मिनिमम ज़रूरत पड़ती है तो इसके लिए 250 से 300 शवदाह अगर हो रहे हैं तो कितनी लकड़ी की आवश्यकता है। तो लकड़ी गंगा में आती है, नाव से आती है, और और तो वो ऊपर ले जाना, क्योंकि आप जानते हैं कि 50 से 55 फीट जो है वो 60 फीट जो है वो नीचे चढ़ाई होती है, तो वो रैंप के थ्रू चली जाए और ऐसी जगह पर व्यवस्थित ढंग से रखी जाए कि जो लोगों के आवागमन में, शवयात्रियों के, तीर्थयात्रियों के, इनके आवागमन में किसी भी तरह का बाधा न हो और स्मूथली जो है लकड़ी अपने स्थान पर पहुंच जाए और सब भी अपने स्थान पर पहुंच जाए, जिससे संस्कार हो सके।
तीसरा ये है कि वीआईपी आते हैं तो उस समय किसी भी तरह की सुरक्षा की या या भीड़ की, क्राउड मैनेजमेंट की स्थिति बनी रहे, की स्थिति ऐसी न हो और उसको ठीक से मैनेज किया जा सके। इसके अलावा आप ये भी जानते हैं कि मणिकर्णिका मोक्ष तीर्थ जो है वो तीर्थ यात्रा का जो पंचकोशी हमारी यात्रा होती है उसका भी बहुत बड़ा उसका केंद्र है, वो वहीं से शुरू होती है। तो विश्वनाथ मंदिर के कॉरिडोर से वो जुड़ा हुआ है, तो वो कॉरिडोर भी उस सुचारू रूप से चल सके। लोगों का, लाखों लोगों की भीड़ होती है, सावन में भी लोग जाते हैं, तो वो भीड़ को भी व्यवस्थित किया जा सके। इसके अतिरिक्त जो चरण पादुका और पुष्कर तालाब और मणिकर्णिका मोक्ष तीर्थ के और जितने अंग हैं जो महत्वपूर्ण हैं और सनातन के जो हैं वो सिंबल हैं, उनको भी व्यवस्थित करना, उनको भाई स्ट्रेंथनिंग करना, ये सब सारा इस परियोजना में शामिल है।
बाबा मशानाथ का, बाबा मशानाथ का मंदिर भी शामिल है,
जी जी, बाबा विश्व, हाँ, श्मशान नाथ का मंदिर भी शामिल है।
कीचड़ का पानी इकट्ठा हो जाता है।
जी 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 जी, वहाँ वो भी शामिल है। और हाँ के लिए रैंप रहे, पहली बात यह है कि जो लोग आएंगे गलियों से आएंगे तो उनको किसी भी तरह का पानी में जाना ही नहीं पड़ेगा, इस तरह का लेवल मैनेजमेंट किया गया है।
ये, ये बताइए कि जो
इसके अलावा वो रैंप के थ्रू पानी तक नीचे भी जा सकते हैं और शव और शव को स्नान करने की व्यवस्था ऊपर ही दी गई है, हाइड्रोलिक के द्वारा पानी ऊपर चढ़ा करके।
कितना लगभग खर्च आ रहा है, कब तक ये पूरा होगा?
ये लगभग जो द्वितीय चरण है ये लगभग 18 करोड़ रुपए में इसका बजट है और ये अगले साल जून से पहले जो है पूरा हो जाएगा।
ये बताइए कि अब जो है यहाँ पर शवदाह करने के लिए और बेहतर सुविधा की बात हो रही है,
बहुत सुविधा पहले से अति उत्तम अच्छी सुविधा हो गई है। पिछले मैं बारह चौदह साल से आ रहा हूँ, उससे तो मैंने आज देखा कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के संसदीय क्षेत्र के हिसाब से अभी हमको बहुत अच्छा लग रहा है। पूरा वाराणसी साफ सुथरा अच्छा है। ये मोदी जी की कृपा है वाराणसी के ऊपर।
ये बताइए महादेव की इस नगरी में अब बारिश के दिनों में भी शवदाह करना आसान होगा, प्लेटफॉर्म लगेंगे, क्या लगता है इससे कितना ज्यादा सुविधा होगी?
नाइन ट्वेंटी फोर आठ बहुत अच्छी सुविधा होगी, बहुत अच्छी सुविधा, जिसका वर्णन मैं करोड़ों मुख से भी नहीं कर सकता।
काशी में मोक्ष पाने के लिए इन्हीं सकरी गलियों से होकर जाना पड़ता है महाशमशान मणिकर्णिका तीर्थ तक। इन्हीं गलियों से शव को लेकर लोग पहुंचते हैं शमशान घाट तक। आप तस्वीरों में देखिए कि किस तरीके से लोग भीड़ के बीच में भी अपने परिजनों को शव को लेकर के महाशमशान तक पहुंचते हैं ताकि उन्हें मोक्ष मिल सके, मुक्ति मिल सके। क्योंकि सभी जगह यह वर्णित है, मुक्ति में ही शांति है और आखिरी इच्छा मुक्ति से बढ़कर कुछ नहीं होती। तो इंसान अपने परिजनों की आखिरी इच्छा को पूर्ण करने के लिए इन्हीं सकरी गलियों से महाशमशान तक पहुंचते हैं। पर बाढ़ के समय यह स्थिति विकट हो जाती है क्योंकि पानी यहां तक आ जाता है। ऐसे में शवदाह करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और अब इस मुश्किल को भी आसान करने की ठानी है देश के प्रधानमंत्री और काशी के सांसद नरेंद्र मोदी ने। भगवान शिव की असीम कृपा से अब मणिकर्णिका फेज टू का शुभारंभ होने वाला है, जिसके जरिए अब भीषण बाढ़ में भी शवदाह करना आसान होगा। यहाँ पर रैंप लगाए जाएंगे, शव को स्नान करना या फिर हिंदू रीति रिवाज से जो धार्मिक कर्मकांड होते हैं उसे करना भी आसान होगा। मणिकर्णिका फेज टू के शुभारंभ के साथ साथ मोक्ष पाना भी आसान हो जाएगा। तो इसकी शुरुआत होने जा रही है। आने वाले एक साल में ये मणिकर्णिका तीर्थ विशेष व्यवस्थाओं के साथ विकास पथ पर अग्रसर होता हुआ दिखाई देगा। वीडियो जर्नलिस्ट विपिन सिंह के साथ सुशांत मुखर्जी, news state, Varanasi.